अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं Nilofar Khan. Welcome to my channel. तो आज मैं आपके साथ बहुत ही सिंपल तरीके से खीमे की रेसिपी शेयर करूंगी फ्रेंड्स, और जो हम इसके साथ जो पाव सर्व करेंगे वो भी एकदम अलग तरीके से सर्व करेंगे। तो इसके लिए आप वीडियो को जो लास्ट तक देखिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने आधा किलो बीफ का खीमा ली हूँ, आप चिकन या मटन में भी ले सकते हैं। तो बहुत ईजी तरीके से हम इसको आज बनाने वाले हैं। तो सारी चीज़ों को एक बॉल में हम मिक्स कर लेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, वन टेबल स्पून लेंगे हरी मिर्ची का पेस्ट, वन टेबल स्पून लेंगे red chilli powder, half teaspoon लेंगे haldi powder, वन table spoon लेंगे dhaniya powder और नमक ऐड कर देंगे। नमक और मिर्च जो है वो आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करें। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको हम साइड में रख देंगे। और यहाँ पे जिसमें हमें खीमा बनाना है तो मैंने कढ़ाई ली हूँ। आज इसको कढ़ाई में हम इसको बनाएंगे। आप अगर प्रेशर कुकर में बनाना चाहते हैं तो आप इसको प्रेशर कुकर में भी बना सकते हैं। तो कढ़ाई में भी इसको बनाएंगे, लेकिन बहुत ही जल्दी खीमा गल जाता है, इसलिए मैं आज इसको कढ़ाई में बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार टेबल स्पून तेल ऐड कर दी हूँ। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा इसमें हम खड़े गरम मसाले ऐड करेंगे। तो खड़े गरम मसाले में जाएगा दो से तीन chhoti elaichi, दो long, आठ से दस में Kali meri ऐड करेंगे, एक बड़ा टुकड़ा dalchini का लेंगे, दो tejpatta लेंगे और इसको इसी में हम अभी प्याज ऐड कर देंगे। और प्याज यहाँ पे मैंने दो बड़ी प्याज ली जिसको मैंने एकदम बारीक चॉप करके ऐड करी हूँ। अब प्याज का कलर चेंज होने तक हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड इससे पहले भी जो है बहुत सारे खीमे की रेसिपी, मटन की रेसिपी, चिकन की रेसिपी जो है मेरे चैनल पे अपलोड हो चुकी है। अगर आप लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आप लोग को बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपी मेरे चैनल पे मिल जाएगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने खीमे को ऐड कर दी जिसको जिसमें हमने मसाला सारा एक साथ लगा के रखी थी। अब खीमा डालने के बाद अच्छे से इसको हमें हाई फ्लेम पे भून लेना है। साथ ही में हम इसमें टमाटर भी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे पाँच से सात मिनट के लिए खीमे को हाई फ्लेम पे भून लेना है। और ये देखिए मैंने अच्छे से इसको खीमे को भून ली हूँ। अब टमाटर भी जो है वो थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं और थोड़ी देर के बाद देखना टमाटर भी अच्छे से गल जाएगा। तो अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि खीमा जो है वो अच्छे से गल जाए। इसको कवर करके हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए पका लेंगे। बीच बीच में एक बार चेक भी करते रहेंगे। तो ये देखिए पंद्रह से बीस मिनट हो गया खीमे को पकते हुए यहाँ पे। तो अब इसमें जितना भी पानी है उसको हम सुखा लेंगे। और टमाटर आप देखिए टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो यहाँ पे अभी इसका जो पानी है उसको हमें सुखा लेना है हाई फ्लेम पे रख के। और ये देखिए अभी पानी जो है वो सूखने लगा है। आपको जितना इसमें अगर आपको खीमा थोड़ा सा पतला वाला चाहिए तो आप इसको इसी तरह रखिए, या और थोड़ा इसको सुखाना है तो वो आपकी मर्जी है। तो मैं इसको और थोड़ा पाँच मिनट के लिए पका लूँगी खीमे को।
तो तो पाँच मिनट तक मैं इसको और पका लूँगी। उसके बाद हमारा खीमा जो है वो रेडी हो जाएगा। इसमें हम ऐड कर देंगे वन टीस्पून garam masala और वन टीस्पून kasuri methi and में और बहुत ही ज़बरदस्त और इजी खीमा जो है वो रेडी हो जाएगा फ्रेंड्स। तो ये कम टाइम में बनता है और बहुत इजी तरीके से आप लोग के साथ शेयर करूँ, आप लोग ज़रूर ट्राई करके देखना। तो इसमें हम हाफ़ lemon juice भी ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। एक से दो मिनट के लिए हम पका लेंगे। यहाँ पे नमक थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने नमक भी ऐड कर दी। तो फ्रेंड्स आप लोग भी चेक करके नमक ऐड कर दीजिए। तो ये खीमा हमारा रेडी हो गया है, लेकिन इसको हम सर्व करेंगे थोड़े से अलग तरीके से। तो यहाँ पे थोड़ा सा हरा धनिया डाल दूँगी और गैस को यहाँ पे बंद कर दूँगी और खीमा जो है रेडी हो गया है। इसको, इसके साथ खाने के लिए जो हम पाव सर्व करेंगे वो हम इस तरह सर्व करेंगे। वन टेबल स्पून यहाँ पे मैंने बटर ऐड करी हूँ, थोड़ा सा इसमें हरा धनिया ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ। और मैंने पाव को देखिए इस तरह कट कर ली हूँ। जैसे हम पाव भाजी के लिए पाव को गर्म करते हैं वैसे इसको गर्म कर लेंगे। और इसी तरह मैंने बाकी के पाव को भी गर्म कर ली हूँ और ये हमारा खीमा पाव जो है वो रेडी हो गया है। तो इस तरह आप लोग बना के देखिए और ऐसे पाव के साथ खीमा जो है बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगता है। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग को मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो करें और वीडियो पसंद आए तो कमेंट करके भी ज़रूर बताएं। Thank you so much.